गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS CAPSULE में। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो रेगुलर current affairs और एग्जाम अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाहर थंबनेल में आपने देख ही लिया होगा, कल हमारी एक सुनवाई लगी हुई थी इलाहाबाद हाई कोर्ट की डबल बेंच में, जिसमें Vindhyachal जो प्रश्न था single bench से खारिज हुआ था, उसको डबल बेंच में स्पेशल अपील के थ्रू चैलेंज किया गया है, एस पी एल ए चार सौ सतहत्तर दो हज़ार चौबीस। तो कल इसमें लगभग दस से ग्यारह मिनट तक सुनवाई चली थी, जो मैंने आपको लाइव status दिखा दिया था। कल इसका कोई भी शॉर्ट ऑर्डर नहीं आया था, आज इसका शॉर्ट ऑर्डर भी आ गया है। और जो नेक्स्ट डेट मैंने आपको बताई थी पंद्रह जुलाई की, वो भी कोर्ट के द्वारा ऑफिशियली अपडेट कर दी गई है। और नेक्स्ट ऑर्डर इस बार आपका पीओ की जगह मैंने कहा था, देखिए दो बार पीओ आया है, इस बार पीओ नहीं आएगा, इस बार आपका ऑर्डर आया है डीएफ यानी डेट फिक्स। तो चलिए पूरा देख लेते हैं। अभी देखिए थोड़ी देर पहले का ये status है। पहली सुनवाई आपकी तेरह मई को थी और नेक्स्ट हियरिंग डेट अगर आप देखेंगे, डेट फिक्स्ड फॉर डेट पंद्रह सात दो हजार चौबीस, ठीक है, पंद्रह सात दो हजार चौबीस को यानी पंद्रह जुलाई को आपका केस ये लगा है। और अगर नीचे देखेंगे आप शॉर्ट ऑर्डर तो वहां भी आपको दिखाई दे जाएगा। लिस्टिंग हिस्ट्री में fresh list, honourable justice Mahesh Chandra Tripathi, honourable justice Anish Kumar Gupta. Listing date यानी कल की थी सत्ताईस पाँच दो हजार चौबीस और शॉर्ट ऑर्डर इस बार है इसमें डेट फिक्स का। पिछले दो ऑर्डर आप देख सकते हैं, तेरह जुलाई, सॉरी तेरह मई को जो ऑर्डर आया था वो भी पीओ का था और बीस मई को जो ऑर्डर आया था वो भी पीओ का ही था। और single bench का इसमें इक्यावन तेरह दो हजार तेईस को चैलेंज किया गया, जिसमें Vindhyachal वाले प्रश्न को खारिज किया गया था। मुकेश कुमार की ये रिट है। तो यही है आपका पंद्रह जुलाई को आपके Vindhyachal वाले प्रश्न की डबल बेंच में सुनवाई लगी हुई है। और इससे ठीक एक हफ्ते पहले आठ जुलाई को आपके supreme court में कई सारे केस लगे हुए हैं। पूरी लिस्ट मैंने बना दी है कि supreme court में कौन-कौन सी SLP डली हुई है, तो वो जाकर आप देख लीजिएगा। टेलीग्राम ग्रुप में भी पड़ी हुई है, वहां से जाकर भी आप देख सकते हैं और उनका करंट status क्या है। दो देखिए SLP हैं, बीस नौ सौ साठ जो अतुल कुमार वाली है और एक है आपकी अट्ठारह एक सौ बाईस। इसमें आपका बॉर्डर स्टेट वाला प्रश्न है, गौतम कुमार की है। इनकी अभी तक लिस्टिंग एक बार भी नहीं हुई है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। ये केस अभी पता नहीं किस तारीख को लगेंगे, लेकिन बाकी जितने भी केस थे उनकी डेट लगभग लगभग फिक्स है। जो सीजेआई के डायरेक्शन वाला केस था वो भी आपका आठ जुलाई को ही लगा दिया गया है। लेकिन बीस नौ सौ साठ और अठारह एक सौ बाईस, क्योंकि अभी वैकेशन बेंच के आगे इन केसेस के लगने की संभावना लगभग ना के बराबर है, तो फिलहाल तो ये नहीं लगे हैं, ठीक है। जब भी लगेंगे मैं आपको OFFICIAL status बता दूंगा, या कोई भी अगर और अपडेट आएगा supreme court से संबंधित वो भी आपको मेरे द्वारा बता दिया जाएगा। बाकी अभी थोड़ी देर में current affairs का वीडियो आ जाएगा, तो प्लीज़ आप current affairs का वीडियो जरूर देखा कीजिए, आपकी तैयारी को काफ़ी अच्छा वो करेंगे। एमसीक्यू के फॉर्मेट में आप वो बनाता हूँ। बाकी आप लोगों का कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अच्छे से अपनी तैयारी आगे करते रहिए। आगे जूनियर असिस्टेंट वगैरह का एग्जाम लगा हुआ है, काफ़ी अच्छे उसमें पद हैं। कोई और जानकारी चाहिए हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। Thank you so much.